रियालिटी पिच्चर बूक हां सिर्फ पांच मिनिट बचे हैं क्या वो इसे रोक पाएंगे हां नोबिता के पास बॉल है वो गोल की तरफ जा रहा है वो पूरी स्पीच से बढ़ रहा है ये गोल अरे नहीं हां अरे नहीं मॉम को तो ये बहुत पसंद था अब मैं क्या करूं हां अब मैं इसका क्या करूं इसे वहां चुपा देता हूँ हाँ यह ठीक है अब इसे कोई नहीं धून पाएगा तुम यहां क्या कर रहे हो नहीं कुछ भी तो नहीं माम अच्छा नोबिता कभी कभी खेलने से पहले अपना होमवग भी कर लिया करो समझ गये हाँ ठीक है नोबिता तुम्हें अपनी बॉल अंदर रखनी चाहिए हाँ आज तो बाल-बाल बच गया तुम क्या पढ़ रहे हो क्या यह यह है रियालिटी पिक्चर बुक रियालिटी पिक्चर बुक क्या मैं देखूं हाँ अरे यह तो मीचान है डोरेमान हाँ तुमने सही कहा हाँ तो यह बुक मीचान के बारे में है अरे इस बुक में तो दो ही पेज है क्योंकि इस बुक में पिक्चरस मूद करती है नोबिता क्या सच में अरे वाँ पिक्चर चेंज हो गई यह पिक्चर बुक तो बहुत मज़ेदार है हाँ अरे क्या बात है हाँ अरे यह तो वही है यह हमेशा मीचान को परिशान करता है आज मैं इसे नहीं छोड़ने वाला बीचेन ये क्या डोरे मौन तो बिना वज़े ही घबरा रहा है ये तो बस एक पिक्चर बुक है असलियत में थोड़े ही हो रहा है ये क्या वो तो पहुँच गया उसे छोड़ना मत डोरे मौन मैंने उसे भगा दिया नो पिता लेकिन तुम पिक्चर बुक में कैसे दिखाई दे रहे थे वो इसलिए क्यूंकि ये पिक्चर बुक बिलकुल वही दिखाती है जो सच में हो रहा होता है समझे क्या सच में तो जो कुछ हमने पिक्चर बुक में देखा वो मीचन के साथ हो रहा था हाँ इससे यूज कैसे करते हैं सबसे पहले ये डिसाइड करो कि तुम कौन सी पिच्चर बुक देखना चाहोगे कौन सी देखूँ ये ठीक है पता था तुम यही चूज करोगे कैसे देखो ये तुम्हारे जैसे आलसी के लिए बिल्कुल साही बुक है नोबिता मॉम को इतनी मेहनच से सारा दिन काम करते हुए देखना तुम्हारे लिए एक अच्छा लेसन होगा मैंने ठीक कहा ना नोबिता हाँ ठीक है डोरे मॉन अब जल्दी से ये बताओ किसे यूज कैसे करना है ठीक है तुम्हें अभी बताता हूँ पहले तुम्हे पिच्चर बुक को मॉम की तरफ मोरना होगा उसके बाद स्विच को दबाओ और कुछ नहीं करना है हाँ अब कुछ नहीं करना हाँ ये बहुत आसान है ना अब मेरी बात ध्यान से सुनो ये पिच्चर बुक मॉम के बारे में है नोबिता मुझे दिखाओ हाँ तुमने सही कहा अब जरा मुझे भी देखने दो हाँ देखो मॉम कितनी मेंद करते हैं वो तुमसे बिलकुल अलग है नोबिता क्या वो कहां जा रही है मिच्थ वgor नहीं क्या हुआ अरे नहीं वो तो स्टोरेज शेड में जा रही है अब मेरािक्या होगा क्यों स्टोरेज में क्या है हां कुछ भी नहीं तुमने फिर से कुछ छुपाया है क्यूं है ना तुम्हें फिर से टेस्ट में जीरो मिला है ऐसा तो कुछ नहीं है डोरेमान पिच्चर चींज हो गई हां अरे नहीं अब क्या होगा वास का पता चल गया क्या वास? अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ नोबिता कभी कोई काम धंग से नहीं करता नोबिता मॉम वो भाग गया मैं देखती हूँ कि वो कब तक मुझसे भागता है अब की बार मैं उसे छोड़ने वाली नहीं हूँ डोरे मौन समझ गए अब मुझे उमीद नहीं है कि नोबिता कभी सुतरीगा अरे रियालिटी पिच्चर बुग कहा है वो उसे ले गया वो हमेशा यही करता है अच्छा हुआ मैं ये बुग अपने साथ ले आया अब मैं कौन सी उस करूँ हाँ ये बुग ठीक रहेगी तुम्हारा घर गंदा हो गया है पी को आज में से साथ कर देती हूँ वो रही शिजुका हाँ हाँ फ्रेंड्स पिक्चर बुग को यूज़ करता हूँ अब मैं आराम से कहीं भी बैट कर इसे देख सकता हूँ अब इसके बाद मैं कौन सी बुग यूज़ करूँ हाँ अरे वाई एक हेलिकॉप्टर ये बुग ठीक रहेगी कुछ मज़ा आया नो बिता हेई नो बिता जरूर तुम भी इसे ट्राय करना चाहोगे लेकिन हम करने नहीं देंगे सुनो मुझे इसे ट्राय नहीं करना वो चला गया जाने दो बहुत हो गया जियान अब मेरा हेलिकॉप्टर वापस दे दो अभी नहीं सुनियो मुझे अभी थोड़ी देर और चलाना है लेकिन तुम इसे काफी देर से उड़ा रहे हो जियान घबराओ मत इसे कुछ नहीं होगा अरे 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 नहीं प्लीज कुछ करो जियान रिमोट काम नहीं कर रहा सुनियो अरे वो तो चला गया ये कहने से काम नहीं चलेगा जियान जाओ उसे ढूंड कर लाओ जानते हो मेरे डैड इसे कल ही खरीद कर लाए थे ये बहुत महंगा है अगर नहीं मिला तो तुम्हें इसके पैसे देने पड़ेंगे ये मेरी गलती नहीं है ये इस रिमोट की गलती है सुनियो तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान गलती तुम्हारी है क्या कहा तुमने क्या तुम भूल गई तुम किस से बात कर रहे हो सुनियों मैं सच कह रहा हूँ गलती तुम्हारी है क्योंकि तुम एक बेकार पाइलेट हो जियान चुप हो जाओ ये सब इस रिमोट की वज़े से हुआ है ये खराब है पकड़ अपना रिमोट रुक जाओ तुम ऐसे नहीं जा सकते प्लीज रुक जाओ जियान उसे ढूड़ने में मुझे तुम्हारी मदद चाहिए जियान अगर वो नहीं मिला तो मॉम मुझ पर बहुत गुसा करेंगी अब मैं आराम से बैट कर पिक्चर बुक देख सकता हूँ पता नहीं शिजुका क्या कर रही होगी डोरे मॉन का ये गैजट तो कमाल का है हाँ वो क्या कर रही है शिजुका को इंसेक पकरना तो पसर नहीं है फिर क्या बात हो सकती है समझ गया उसकी कैनरी कहीं उड़ गई है पीको, तुम कहाँ चले गई हो पीको, वापस आजाओ पीको, शिसुका देखो वो वहाँ पेड़ पर है, उपर देखो, शायद अब मुझे ही जाकर उसकी मदद करनी पड़ेगी, मेरा हेलिकॉप्टर, पता नहीं कहाँ चला गया, अरे नोबिता, हो सकता है नोबिता को कुछ पता हो, पीछा करता हूँ, पीको, अभी तक तो मेरी पीको यहां से बहुत दूर चली गई होगी, हाँ, पीको, सुनो पीको, तुम बहुत अच्छी हो, अब जल्दी से नीचे आजाओ, सुनो शिसुका, हाँ, नोबिता, मेरी पीको वहाँ, समझ गया, मुझे अपना नेट दे दो, हाँ, मैंने पकर ली, हाँ, अरे भाँ, नोबिता, हाँ, अरे, सुनियों का हेलिकोप्टर, थैंक्यू नोबिता, तुम कितने अच्छे हो, कोई बात नहीं, हे, नोबिता, सुनो नोबिता, क्या तुमने कहीं पर मेरा, हेलिकोप्टर, मैंने देखा है, क्या कहा, सच में, वो कहा है ये रहा सुनियो हां, अरे ये तो मेरा हेलिकोप्टर है ये उपर पेड में अठ्का हुआ था सुनियो ठेंक यू नोबिता, ये हेलिकोप्टर बहुत महंगा है मुझे माफ कर दो नोबिता मैं प्रामिस करता हूँ तुम्हें कभी परेशान नहीं करूँगा कोई बात नहीं सुनियो मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा बारिस शुरू हो गई अब मैं चलती हो नोविता हाँ मैं भी बाई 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 बाद में मिलते हैं अब मुझे भी अपने घर जाना चाहिए शायद मॉम अब तक मुझसे नाराज होंगी दो रिमान अरे तुम सही टाइम पर आये हो अब जल्दी से मेरी मदद करो नोबता हाँ हाँ मॉम कहा पर है वह थोड़ी देर पहले शॉपिंग करने गई है लेकिन पता नहीं नोबता मॉम अम्ब्रेला लेकर गई है यह नहीं हाँ हाँ उनके पास अम्ब्रेला नहीं है नोबिता तो बहुत अच्छा है ओ नहीं काश ये बारश जल्दी से रुख जाए मॉम हाँ अच्छा हुआ तुम आ गए ये लीजिये मॉम थांकियो बेटा ये लो पकड़ो आज आपने जो कपड़े धोई थे मैने और डोरे मॉन ने वो सारे अंदर रग दिये हैं मॉम तुम दोनों मेरा कितना ध्यान दीजिये वो वास मैंने ही तोड़ा था मैंने उसे सौकर बॉल से हिच कर दिया था आप बहुत नाराज होंगी इसलिए मैंने उसे छुपा दिया था कोई बात नहीं बेटा मैं खुश हूँ क्योंकि तुमने मुझे सब सच सच बताया है जो तूट गया उसका तो कुछ हो नहीं सकता और तुमने मुझसे मा की भी मांग ली है तो अपने नाराज नहीं हूँ अब तो तुम खुश होना नोबिता बेटा हमें घर चलना चाहिए मुझे डिनर भी बनाना है तुम्हारे पापा घर पहुँचने ही वाले होंगे माम को अच्छा लगा कि नोबिता उनकी मदद करने चला गया मुझे भी बहुत खुशी हो रही है अच्छा क्या ये बात है ये तो ठीक नहीं है क्या बात है डोरेमॉन सुनो नोबिता बी चान का एक फ्रेंड है काको चैन हाँ हाँ देखा ये कितनी बुरी बात है नोबिता मैं तो कुछ भी नहीं समझा चलो हमें मिस्टर यामारा से बात करनी होगी ओ आयम सॉरी ऐसा लगता है तुम पैट्स की फिलिंग को बहुत अच्छी तरह से समझते हो मुझे बहुत खुशी होई बताओ मीचान अब तो तुम खुश हो ना हाँ तुम्हें लगता है यहां और भी पैट्स है जिने कुछ प्रॉब्लम है इसने सही कहा डोरेमॉन मुझे यकीन है यहां और भी पैट्स होंगे जो कुछ कहना चाहते होंगे कुछ समझे हां तुमने ठीक कहा लेकिन मैं हर पैट को तो ट्रांसलेशन जली नहीं खिला सकता ना नोबिता यह ठीक रहेगा दपैट्फोन क्या ये एक पैट होट लाइन होगी बिल्कुल सही हम इसे स्कूल के पीछे वाली पहाड़ी पर सेट करेंगे और अपने फ्रेंज के जरीए मीचान सबको इसके बारे में बता देगी और हम अपने रूम में ही बैट कर सब सुनेंगे ये तो बहुत फास्ट है हलो मैं पैट हॉट लाइन से बोल रहा हूँ हलो मेरा नाम कैथरिन है और मैं अपना रास्ता नहीं ढून पा रही हूँ तुम खो गई हो अपने ओनर का नाम और अड्रेस बताओ समझ गया तुम वहीं रुको हम अभी आते हैं जल्दी करो नोबिता तुम गहा हो वह तो यहां नहीं है मैंने उसे यहीं रुकने को कहा था अरे ये क्या चैथरिने के लिगेटर है इसी कैड़ी क्लव ओ कैथरिन मेरी प्यारी कैथरिन ओ तुम कहा चली गई थी कैथी नाम की वज़े से मुझे लगा कि वो एक कैथ है मुझे खुशी है वो पहुच गई नो पिता डोलर फॉन कैसे हो तुम एनिमल से बात करने में तो बहुत मजा आता होगा ना एक बार मैं भी ट्राइ करना चाहती हूँ हाँ जरूर करो हेलो मैं पेट हाट लाइन से बोल रही हूँ मैं सुनियो के घर से बैरन बोल रहा हूँ हाँ बोलो बैरन क्या कहना चाहते हो सुनियो ने तुम्हे बताया होगा कि वो खाने में मुझे सिर्फ मीट देता है देखो ये बैरन का खाना है टॉप क्वालिटी मीट ये बहुत सस्ता है ये सब छूट है वो हमेशा मुझे सस्ता डॉग फूड और खर का बचा हुआ खाना खिलाता है कभी-कभी फिश्या मीट मिले तो अच्छा लगेगा इसने ये कहा हाँ ये कभी-कभी खाने में फिश्या मीट भी खाना चाहता है सुनियो मेरा बैरन ऐसा कभी नहीं कह सकता नोबिता जरूर तुमें कोई गलत पहमी हुई है लेकिन इसने तो कहा है कि तुमें से सस्ता डॉग फूड और घर का बचा हुआ खाना खिलाते हो हाँ तुमने सच में ऐसा कहा चिंता मत करो बैरन आज मैं तुम्हें अच्छी क्वालिटी का मीट खीलाओंगा मॉम बैरन के खाने का टाइम हो गया है देखा ये कितना खुश है हेलो ये पेट हाट लाइन है बोलिए क्या तुम्हें घर से निकाल लिया मेरा नाम है पीपो मैं एक कैनरी हूँ मुझे एक नया ओनर चाहिए बहुत बुरा हुआ लेकिन पीपो मेरे पास तो पहले से ही एक कैनरी है अरे हाँ मुझे अभी याद आया मेरे अगले वाले घर में टनाको को एक कैनरी चाहिए तुम उसके पास चली जाओ पीपो ओ, थैंक यू थैंक यू, मैं इसका ध्यान रखूंगी हाँ हलो, मैं पेट होट लाइन से बोल रहा हूँ जियान तुम से हैंडस्टेंड करवाता है क्या मूकू मूकू की फेलिंग्स को समझने की कोशिश करो जियान लेकिन उससे तो ये बहुत पसंद है लेकिन तुम उससे हैंडस्टेंड करवाते ही क्यों हो मैंने टीवी पर एक डॉग को ऐसा करते देखा था मेरा मूकू भी एक स्मार्ट डॉग है वो भी shake, bag and turn around कर सकता है और इसलिए वो handstand भी आराम से कर सकता है लगता है मूकू से तुम्हारी बात करवानी ही पड़ेगी हे मूकू सुनो मैं बोल रहा हूँ तुम कुछ कहना चाहते हो तो कहो बात ये है की हाँ हाँ जल्दी बोलो क्या तुम नहीं कर सकते मूकू मैं जानता हूँ तुम कर सकते हो एक बार ट्राय तो करो मैं ये सब नहीं करना चाहता तुम ट्राय भी नहीं करना चाहते तुम्हें पता नहीं मैं कितनी मेहनत से सिखा रहा हूँ तुम बेकार हो मूकू अब तुम्हें वापस आने की कोई ज़रूरत नहीं है मैंने टीवी पर देखा है अज बहुत तेज वारिश होगी मॉम अभी मैंने एक डॉग की अवास सुनी अरे मुकू प्लीज थोड़ा धीरे चलो डोरे मॉन एक बुरी नियूस मुकू अभी तक वापस नहीं आया हाँ मॉकू घर नहीं आया अब क्या करें हाँ पता नहीं वो इस बारिश में कहा होगा मुझे चिंता हो रही है जल्दी चलो हमें उसे धूना होगा मुकू तुम कहा हो मुकू तुम कहा हो मुकू अरे बचाओ मुझे प्लीज कोई बचाओ मैं डूब जाओंगा अरे कोई बचाओ मुझे प्लीज यह मैं कहा फच गया हूँ अब मैं क्या करूँ अरे मुकू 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 क्या हुआ देखो वो रहा मुकू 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 मैं बहुत बुरा हूँ मैंने तुम्हें घर से निकाल दिया अब मैं तुम्हें कभी परिशान नहीं करूँगा तुम बहुत अच्छे हो मुकू मुझे खुशी हुई हाँ मुझे भी नोबिता पैट्स भी तो फैमिली के मेंबर ही होते हैं जोगरा हो गया तो क्या हुआ तुम भी तो एक पैट हो डोरेमान देखो मुझे पैट मत कहना मैं पैट नहीं हूँ मैं 22nd सेंचरी से यहां तुम्हारे पदक करने आया हूँ समझे नोबिता